हेलो नमस्कार दोस्त कैसे हैं आप सभी लोग तो जो भी लोग 10th पास वाले हैं और अपने एक छोटी सी जॉब के साथ पढ़ाई का भी देख रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छा एक opportunity आई है यंत्रा इंडिया लिम्टेड में apprentice की अगर बात करें apprentice क्या होता है तो एक तरह से आपको यहां पर दोस्त ट्रेनिंग दी जाती है और उसके साथ साथ कुछ आपको पैसे भी मिलते हैं तो यहां अगर आप बात करें यंत्रा इंडिया लिम्टेड तो यह भारत में ज लांगे गए हैं तो अभी क्या है आवेधन की जो संभावित किती है यह अक्टूबर के लास्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगी फीस आपकी जीरो है एक भी रूपए नहीं लगने वाले हैं और जो भी लोग टेंथ पास किये हुए हैं वो इस पद को भर सकते हैं तो भर भ लेती है तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है जिसके द्वारा आप बहुत अच्छी जगे पर आराम से नौकरी पा सकते हैं अगर आप देखें जो एज लिमिट है वो मैक्सिमम कित्ती है 35 साल है और सरकारी नियमों के अनुसार जो है वो छूट में आयू में छूट भी जाएगी जैसे आपको ST, ST और OBC में जो एज रिलक्सेशन होता है वो यहाँ आपको मिलेगा आपको क्या है आपको कहीं से दस्वी पास करना है और जिस एरिया में आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पर आपको ITI का डिप्लोमा होना चाहिए तो यह बहुत छोटी सी सर्ट ह है अगर आप इसको पूरा कर रहे हों तो एक बार form भर दीजिएगा क्योंकि बहुत ही आसान सा होगा एक exam जिसको आप qualify कर लेंगे तो आपका होगा document verification और document verification के बाद आपके medicals होंगे और इस medical के बाद simple सी बात है आप कहां पहुँच जाएंगे directly अपने posting पर पहुच जाए लिए बहुत कुछ आपको सीखने को यहां पर मिल जाएगा 4049 पदों पर यह vacancy निकाली गई है किसके द्वारा यंत्रा इंडिया लिम्टेट के द्वारा तो यह एक semi government firm है जो gun factory है एक तरह से और यहां पर जो आपको सीखने को मिलेगा वो आपको भविस्त में बहुत ही ज लिए देखें तो documents क्या क्या लगेंगे तो आपका एक verified आधार card होना चाहिए आपका 10th का certificate आपके पास होना चाहिए और जो आपके 10th की mark seat होनी चाहिए वहां पर और यहां पर दो चीज़ें और लग रही है आपका एक आपका लगेगा I प्रमान पत्र यानि कि आपका जो income certificate होता है वो लगेगा और एक दो मिसाई लगेगा यानि कि जो आपका निवास प्रमान पत्र है वो तो यह दो papers आप जो है complete करवा के इस phone को भर सकते हैं ठीक है तो अगर और कोई information आपको शहिए तो आप comment कर दीजेगा वहां पर मैं आपको इसका reply दे दूँगा और जो भ लोग इसको भन नीचिए आप सुविधा का लाव उठाएए ठीक चलिए